आंवला और गुड़ को एक साथ मिलाकर आज बनाएंगे ऐसी मज़ेदार रेसिपी जिसे आप सालों साल स्टोर करके रख सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है, आप इस रेसिपी को 10 मिनट में बना करके रेडी कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे आधा केजी आंवला। इस रेसिपी को बनाने में आप फ्रेश आंवले का इस्तेमाल करें तो एक बार ध्यान से देख लें कि आंवले ज़्यादा सड़े गले नहीं हैं, क्योंकि इस रेसिपी में आप बिल्कुल भी सड़े हुए आंवले का इस्तेमाल ना करें। सबसे पहले आंवले को धो करके साफ़ कर ले और सूती के कपड़े से इसे पोंछ ले ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना हो। अगर आप आंवले को ज़्यादा समय के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो इन छोटी-छोटी बातों का ज़रूर ध्यान रखें। अब सबसे पहले आंवले को हम छोटे-छोटे पीसेस में कट करके रेडी कर लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ सारे आंवले को इस तरीके से छोटे-छोटे पीस में काट करके रेडी कर ली हूँ। आंवले को काटने में ही आपको थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा क्योंकि आंवला बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। अब चलिए अब मैं इसको कट करूँगी चॉपर में। तो मैं यहाँ एक चॉपर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चॉपर में लहसुन प्याज कट करते हैं तो सबसे पहले चॉपर को अच्छे तरीके से धो करके धूप में सुखा लें ताकि प्याज और लहसुन का जो स्मेल होता है इसमें बिल्कुल भी ना आए। अब थोड़े से आंवले डाल करके इन्हें मैं चॉप कर ली हूँ और देखिए छोटे-छोटे से इसके दाने हो गए हैं, कितने सुंदर ये लग रहे हैं। बिल्कुल आपको इसी तरीके से आंवले को कट करके रेडी करना है। और देखिए आंवले को कट करने के बाद एक छोटा सा कटोरी ले ले या फिर कप ले ले, हम इसका मेजरमेंट जो है एक कटोरी या कप से कर ले आप। तो देखिए मैं यहाँ पे एक छोटी सी कटोरी ली हूँ, इसी कटोरी से मैं आंवले को कट करके मेज़र करूँगी। अक्सर सभी घरों में कप नहीं होता है तो इस छोटी सी कटोरी से आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। सबसे पहले आपको जिस भी बर्तन में लेना बनाना है उस वो वाले बर्तन ले लें और इसमें हम सारे आंवले को कट करके डालेंगे। तो मैं यहाँ तीन कटोरी जो है ना आंवला काट करके डाली हूँ। तो अब इसको हम इस तरीके से पैन में फैला देंगे और पैन में फैलाने के बाद अब तीन कटोरी मैं यहाँ आंवला इस्तेमाल कर रही हूँ, उसी का आधा कटोरी मैं यहाँ इस्तेमाल करूँगी गुड़। तो गुड़ जो है मैं यहाँ डेढ़ कटोरी इस्तेमाल कर रही हूँ। गुड़ को आप बारीक काट करके इस्तेमाल करें ताकि गुड़ बहुत जल्दी मेल्ट हो जाए। अब देखिए अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो अगर आपके पास ये वाले कद्दूकस जो हम करते हैं ना, अगर आपके पास ये वाले हैं तो इससे भी इस रेसिपी को आप बना सकते हैं। आंवले को इस तरीके से अच्छे तरीके से कद्दूकस कर ले। अगर आपके पास कद्दूकस भी नहीं है और कद्दूकस करना नहीं चाहते हैं तो आप छोटे-छोटे आंवले को कट कर लें और उसे मिक्सर के जार में डाल के पल्स मोड में आप दरदरा सा पी मतलब काट करके रेडी कर सकते हैं। बहुत आसानी तरीके से हो जाता है। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। आंवले की रेसिपी जो हम बना करके रेडी करते हैं। तो सबसे पहले गैस पे चढ़ा दे पैन और इसमें हम जो गुड़ डाले हुए हैं ना, गुड़ और आंवला, उसको एक बार आप अच्छे तरीके से मिक्स कर ले। अब मैं यहाँ छोटी सी आपको बात बताती हूँ। इस रेसिपी को बनाने के लिए आप एल्युमिनियम की कढ़ाई ना इस्तेमाल करें और ना ही लोहे की कढ़ाई इस्तेमाल करें, क्योंकि आंवले में बहुत ज़्यादा एसिड होता है। तो अगर आप लोहे या फिर एल्युमिनियम की कढ़ाई इस्तेमाल करते हैं ना तो ये जो रेसिपी है बहुत ज़्यादा काला हो जाएगा। इसलिए इस रेसिपी को बनाने के लिए आप स्टील का बर्तन का इस्तेमाल करें या फिर नॉन स्टिक बर्तन इस्तेमाल करें। अब देखिए अच्छे तरीके से इसे मिक्स करने के बाद आप इसे पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे छोड़ दें ताकि गुड़ अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाए। और देखिए पाँच मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, गुड़ जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से मेल्ट हो चुका है, आंवले में से बहुत सारा पानी भी निकला है। इस रेसिपी को बनाने में आप थोड़ी सी बात जो है उसे ध्यान में रखिएगा। इस रेसिपी को बनाते समय पूरा प्रोसेस में हम गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। लो ही फ्लेम पे हम इस रेसिपी को बना करके रेडी करेंगे, क्योंकि हम जो है आंवले को स्टीम नहीं किए हुए हैं, बिना आंवले का स्टीम किए हुए हम इस रेसिपी को बना रहे हैं। तो गैस का फ्लेम पूरा लो रखें और लो फ्लेम पे ही हम इस आंवले की जो रेसिपी है उसे बना करके तैयार करेंगे। इस रेसिपी को बनाने में कम से कम आपको 20 से 25 मिनट का समय लग जाएगा आंवले को काटने के बाद, क्योंकि आंवले को हम जो स्टीम नहीं किए हुए हैं तो आप इसे बनाते समय बिल्कुल भी परेशान ना हो। बस एक बार आंवले को मिक्स कर दें, यानी कि चला दें और छोड़ दें। हर पाँच से सात मिनट पर आप आंवले को चला करके रेडी करें। अब इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, जैसे आधा छोटा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। अक्सर सर्दी जुकाम में काली मिर्च का इस्तेमाल किया जाता है, तो आप इसमें काली मिर्च ज़रूर डालें। आधा छोटा चम्मच डाल देंगे सौंठ का पाउडर, यानी कि अदरक का पाउडर। इसमें अदरक का जो हम पाउडर इस्तेमाल किए हुए हैं वो ज़्यादा क्वांटिटी में आप ना इस्तेमाल करें, नहीं तो आंवले का जो रेसिपी है वो बहुत ज़्यादा कड़वा बन करके रेडी होगा। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे काला नमक, इससे इसका टेस्ट बहुत ही चटपटा आता है। अगर आप काला नमक इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो रेगुलर नमक इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सेंधा नमक का भी यूज कर सकते हैं। मैं बहुत कम मसाले का इस्तेमाल की हूँ। आपको अगर दालचीनी का भी मसाला पसंद है तो उसको भी डाल सकते हैं, भुने हुए जीरे का पाउडर भी डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा इसे तीखा बनाना है तो लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब देखिए गैस का फ्लेम लो करते हुए इसे हमें पकाते हुए कम से कम 20 मिनट हो चुका है और आंवला देखिए कितने सुंदर इसके अंदर रस भी जा चुका चुका है। इसका मतलब ये है कि आंवला अब अच्छे तरीके से पक चुका है। अगर आंवले की इस रेसिपी को आपको थोड़ा सा सूखा और बनाना है तो गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रखते हुए इसे दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका ले, ताकि जो हम गुड़ डाले हुए हैं वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। अब इस स्टेज पे मैं डाल रही हूँ थोड़े से खरबूजे के बीज, यानी कि मगज़ के बीज। अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालें। और हाँ, आप अगर इस रेसिपी को ज़्यादा समय के लिए स्टोर कर सक करना चाहते हैं तो मगज़ के जो हम बीज डाले हुए हैं उसे आप थोड़ा सा भून करके इस्तेमाल करें। देखिए कितनी सुंदर जो है हमारी आंवले की ये रेसिपी देखने में लग रही है। कोई बता नहीं सकता है कि हम इसे आंवले से बना है, बिल्कुल मोतीचूर का जैसा लड्डू होता है ना। देखिए कितने सुंदर और कितने गोल गोल कितने सुंदर दिखने में लग रहे हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे प्लेट में सर्व करेंगे। आप इसे ठंडा होने के बाद किसी भी कांच के बोतल में भर करके सालों साल स्टोर कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो एक चम्मच इसमें विनेगर ज़रूर डालें। विनेगर जो है लंबे समय तक किसी भी रेसिपी को ख़राब नहीं होने देता है। अभी मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे आंवले मिल रहे हैं, तो आप इस रेसिपी को बना करके ज़रूर स्टोर करें। तो अगर आज की रेसिपी मेरी पसंद आई है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब।